सभी बच्चों को नमस्कार। हायर मैथमेटिक्स में आपका स्वागत। Topic Laplace transformation. हम लाप्लास <clears throat> क्या होता है, उसका ट्रांसफॉर्मेशन, लाप्लास क्या होता है वो तो साइंटिस्ट का नाम है, मैथमेटिशियन भी थे वो, ठीक है, जिसको हम न्यूटन ऑफ फ्रांस कहते थे, थे मतलब अभी भी कहते होंगे, फ्रांस में कहते होंगे, क्योंकि यहाँ तो इतना न्यूटन छाए हुए हैं कि यहाँ न्यूटन ऑफ फ्रांस की जगह ही नहीं है। तो Laplace Transformation बताया था, इसकी पहली प्रॉपर्टी हमने बताई थी लीनियर प्रॉपर्टी, ठीक है। दूसरी प्रॉपर्टी है First Shifting Property, इसको फर्स्ट ट्रांसलेशन कहते हैं। एक्चुअली ट्रांसलेशन क्यों कहते हैं? ट्रांसलेशन का मतलब होता है लीनियर मोशन, थोड़ा खिसक जाना, ठीक है, बस वो खिसक जाती है प्रॉपर्टी, थोड़ा सा वैल्यू खिसक जाती है, इसलिए इसको ट्रांसलेशन कहा गया है, ठीक है। क्या होती है जरा देखिएगा, प्रॉपर्टी क्या होती है। प्रॉपर्टी होती है कि let L of F T, मतलब एक एफ टी फंक्शन है, उसका जो Laplace Transformation होता है उसको एफ एस कहते हैं, ठीक है। Then अगर <clears throat> इस एफ टी के साथ, ध्यान से समझिएगा, इस एफ टी के साथ e to power A T से मल्टीप्लाई कर दिया जाए एफ टी के साथ, तो जो आपका एफ एस आता है ना वो एस माइनस ए हो जाता है, बस काम खत्म। <clears throat> अगर एफ टी का लाप्लास एफ एस है तो अगर हम e to power A T से F, e to power A T है, ध्यान रखिएगा केवल ई टू पावर ए की बात हो रही है, अगर e to power A T से मल्टीप्लाई कर दें तो वो जो एस होता है ना उसकी जगह एस माइनस जो ई की पावर है वो हो जाता है। तो इसी को हम प्रूफ करने जा रहे हैं। देखिए, we know that, हमने पहले पढ़ा हुआ है, we know that L of F T होता क्या है, एल ऑफ एफ टी जिसको कि एफ एस कहते हैं, इसका फॉर्मूला होता है zero to infinite e to power minus S T F T D T, यही होता है ना। अब मैं इसका लाप्लास निकालने जा रहा हूं। नाउ <clears throat> अगर L of e to power A T F T निकालते हैं तो क्या होगा, तो zero to infinite e to power minus S T, actually ये पूरा एफ टी फंक्शन हो जाएगा ना, ये पूरा एफ टी है, तो इनटू क्या लिखा जाएगा, e to power A T F T ये लिखा जाएगा, और डी टी यही तो लिखा जाएगा ना। अब देखिए आगे, तो अगर इनको देखें ध्यान से तो ये दोनों पावर ऐड हो जाएंगी, तो ये हो जाएगा आपका zero to infinity e to power minus S T में प्लस ए टी हो जाएगा into F T D T हो जाएगा।
Zero to infinity e to power minus, चूंकि एस मतलब बाहर माइनस होता है ना, तो माइनस कॉमन ले लिया, S minus A T F T D T. थोड़ा सा अगर ध्यान से देखें आप, जब आप एफ टी लिखते थे ना, तो ई में जो टी के साथ होता था वो एस होता था। जब आप लाप्लास ऑफ एफ टी निकाला था तो जो टी के साथ होता था ई में उसको हम एस मानते थे, माइनस एस। तो जो टी के साथ है वो ये एस माना जाएगा, तो यही तो एस लिखा हुआ है। तो देखा जाए जो आपका एफ एस होता है वो एस यहाँ लिखा होता है, एस की जगह क्या लिखा हुआ है, एस माइनस ए, तो इसको मान सकते हैं ना। लेकिन अगर नहीं मानना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्या करिए, एस माइनस ए को मान लीजिए कुछ, मान एक्स मान लिया, तो मान लो अब ये कोई फंक्शन तो है नहीं, तो कांस्टेंट टर्म है, मतलब अभी आप इंटीग्रल तो टी के रेस्पेक्ट में कर रहे हो ना, तो जब यहाँ मानोगे कि लिमिट तो टी की है, तो जीरो से infinity e to power minus U T into F T D T. तो अगर इसको आप लाप्लास से कंपेयर करें, लाप्लास ऑफ एफ टी, तो टी के साथ जो लिखा होता है वो एस होता था ना, वो यहाँ क्या लिखा है, यू, तो ये एफ यू लिखा हुआ है ना, और यू का मान क्या है, एस माइनस ए, तो ये एफ एस माइनस ए हो जाएगा। समझ में बात आई नहीं आई? आप डायरेक्ट भी ले सकते हैं, वो हमने कहानी बता दी, अलग की बात है भाई। आपने एस माइनस ए को अगर एक्स, सॉरी हम एक्स, अच्छा यू मान लीजिए, यू मान लीजिए, हमने एस माइनस ए को यू मान लिया, तो आप कहेंगे इसको डिफ्रेंशिएट क्यों नहीं किया, क्योंकि ये तो कांस्टेंट है ना, आपका जो फंक्शन है वो तो टी के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट हो रहा है। अगर टी के फंक्शन को कुछ मानते तब उसको हमको डिफ्रेंशिएट करना पड़ता। तो ये आपका First Shifting Property है। आप कुछ एग्जाम्पल देखिए एक दो कि कैसे उसको अप्लाई किया जाता है। उसके लिए देखिए ध्यान से, हमने क्या कहा, आपको लाप्लास ऑफ एफ टी मालूम होना चाहिए, क्योंकि जो एफ टी का लाप्लास होगा, जब हम इसमें ई की पावर ए टी से मल्टीप्लाई करेंगे एफ टी में, तब हम टी की जगह एस की जगह एस माइनस ए लिखेंगे, ये ध्यान रखिएगा। तो उसके लिए एफ टी का लाप्लास आपको मालूम होना चाहिए, ठीक है। हमने एक वीडियो अपलोड किया है, इसके डिस्क्रिप्शन में दे देंगे लाप्लास का, उसको देख लीजिएगा, फॉर्मूले देख लीजिएगा, फिर यहाँ पहुंचिएगा, ठीक है। देखिए जैसे आपको लाप्लास निकालना है e to power two T cos three T, है ना, ये लिख करके नहीं आएगा by first shifting property. First shifting property आपको मालूम होना चाहिए। तो आप लिखेंगे we know that, we know that Laplace of cos three T is equal to क्या होता है, हमने बताया था आपको Laplace of cos A T बताया गया था S upon S square plus A square, ये Laplace of cos A T बताया गया था। तो कॉस थ्री टी क्या हो जाएगा, S upon S square plus A square बोले तो थ्री स्क्वायर बोले तो नाइन, ये कॉस थ्री टी का हो गया। तो अगर हम यहाँ पर multiply e to power two t से कर देते हैं कॉस थ्री टी, तो by first shifting property e to power a t से कर देते हैं तो जहां s होता है वहां s माइनस ए हो जाता है, तो जहां s होगा वहां s माइनस टू हो जाएगा, तो this become s minus two upon s minus two का होल स्क्वायर प्लस नाइन। अब इसको कैलकुलेट करना चाहे तो कैलकुलेट कर लीजिए, तो ये आ जाएगा s माइनस टू अपान ये हो जाएगा s स्क्वायर और plus four minus four s plus nine, तो this result will come s minus two upon s square minus four s plus नौ चार तेरह, तो ये लाप्लास इसका आएगा, ठीक है। तो ये तरीका होता है, लिखेंगे बाई First Shifting Property, यहाँ लिखेंगे by first shifting property, shifting property, ठीक है। तो ये आपका लाप्लास की एक प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। दो, एक प्रॉपर्टी हमने इसके पहले वीडियो में बताई थी लीनियर प्रॉपर्टी, ये दूसरी फर्स्ट शिफ्टिंग, इसके बाद सेकेंड शिफ्टिंग आएगी और भी आएंगी। एकदम से अगर वीडियो लंबा कर देंगे तो तीन तीन चार चार मिनट की कंसेप्ट देखते रहिए। अगर आपको कहीं कुछ कंसेप्ट में दिक्कत हो तो आप डिस्क्रिप्शन में हमको लिख सकते हैं, या सॉरी वो तो मैं लिखता हूँ, कमेंट में आप लिख सकते हैं, हम उसका आंसर ज़रूर देंगे। और इसके बाद हम एक आध वीडियो बनाएंगे जिसमें कि डिटेल में कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, ठीक है, वो बाद में। तब तक गुड नाइट।